नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel I S P C S academy में। मैं हूं आपका एजुकेटर मयंक मिश्रा और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं अक्टूबर माह के जो करंट अफेयर हैं, आपके महत्वपूर्ण करंट अफेयर सारे के सारे जो भी आपके अक्टूबर माह के जो भी घटनाक्रम रहे हैं तो उनको मैं एक ही वीडियो में आपको कवर करके दूंगा। तो जितने भी आपके आने वाले एग्जाम हैं, कोई भी एग्जाम हो, जो भी मंडे एग्जाम आपके हैं, चाहे वो S S C G D हो, U P triple S C का पैट हो, आप मान लीजिए कि सी जी एल हो, आपका जहाँ पर भी आपको करंट अफेयर की ज़रूरत पड़ने वाली है, चाहे वो आर ओ आर हो, U P P C S हो, हर जगह आपको इस मेरे द्वारा जो वीडियो उपलब्ध कराया जा रहा है तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन इस वीडियो से आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू का शुरुआत करते हैं। तो जो पहला हमारा टॉपिक है, सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्रमुख दिवस। तो जितने भी इंपॉर्टेंट डेज़ हैं वो मैंने यहाँ पे नोट करे हुए हैं, वो आपके लिए मैं लेके आया हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहला हमारा जो दिवस है विश्व शाकाहारी दिवस, तो ये कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर को। दूसरा है स्वच्छ भारत दिवस, ये मनाया जाता है दो अक्टूबर को। अच्छा, इसमें आ, जो महत्वपूर्ण थीम है मैंने वहीं पे लिखी है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सारे डेज़ की मैंने थीम यहाँ पे नोट्स नहीं करी है, जो भी थीम आपके एग्जाम में आ सकती है तो वही मैंने थीम यहाँ पे ऐड की है। तो सारे डेज़ की मैंने थीम यहाँ पर नहीं लिखी है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया जाता है? दो अक्टूबर को। आगे देखते हैं हम लोग। तो अगला जो हमारा महत्वपूर्ण दिवस है वो है अड़सठवां राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह कब मनाया कब मनाया गया? दो से आठ अक्टूबर के बीच में। विश्व पर्यावास दिवस कब मनाया जाता है? तीन अक्टूबर को। विश्व पशु दिवस कब मनाया जाता है? चार अक्टूबर को। इसकी थीम क्या है? अ शेयर्ड प्लैनेट। इसकी थीम है अ शेयर्ड प्लैनेट। अच्छा, बात कर लेते हैं कि विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया जाता है, तो ये चार से दस अक्टूबर के बीच में मनाया गया और इसकी थीम भी इंपॉर्टेंट है, स्पेट स्पेस एंड सस्टेनेबिलिटी इसकी थीम है। और बात कर लें राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को। विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पाँच अक्टूबर को। राष्ट्र भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? आठ आठ अक्टूबर को। आगे देखते हैं हम लोग। अगला जो हमारा डे है वो है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस। ये कब मनाया जाता है? आठ अक्टूबर को। इसकी थीम क्या है? Light pollution. तो विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? नौ अक्टूबर को। इसकी थीम पोस्ट फॉर प्लैनेट। अगला जो दिवस है वो है अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस। ये कब मनाया जाता है? तेरह अक्टूबर को। विश्व खाद्य दिवस सोलह अक्टूबर को मनाया जाता है। इसकी थीम थी लीव नो वन बिहाइंड। विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? बीस अक्टूबर को। इसकी थीम है data for sustainable development. Data for sustainable development इसकी थीम है। बात करें संयुक्त राष्ट्र दिवस, ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है चौबीस अक्टूबर को। तो आगे बढ़ते हैं।
अगला जो दिवस है वो है विश्व पोलियो दिवस। ये कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। तो जो हमारे अक्टूबर माह के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज थे वो हमने कवर कर लिए। चलिए अब हम लोग देख लेते हैं जो अक्टूबर माह में बुकें जो प्रमुख पुस्तकें जो पब्लिश हुई हैं इंपॉर्टेंट, उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पहली बुक है Lata a life in music, ये किसने लिखी है? यतीन्द्र मिश्रा ने। दूसरी बुक है वार ऑफ लंका, ये किसने लिखी है? अमीश त्रिपाठी ने। तीसरी बुक है from dependence to self reliance, ये किसने लिखी है? बिलन जालान ने। ये महत्वपूर्ण बुक है, ये आपके एग्जाम में पूछने की ज़्यादा संभावना है। चौथी बुक है आ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी, ये किसने लिखी है? साहिल सेठ ने। तो चार ही बुकें थी जो इम्पोर्टेंट थी अक्टूबर माह में। तो अब हम लोग देख लेते हैं ओबिचुरीज जो निधन हुए हैं हाल ही में अक्टूबर में, उनकी चर्चा करते हैं। तो पहला निधन हुआ है जयंती पटनायक का। तो ये कौन थी? राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष थी जयंती पटनायक। दूसरा देख लेते हैं मुलायम सिंह यादव, समाजवादी पार्टी के संस्थापक व पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो इनका भी निधन हो गया है। बात कर लें दिलीप महालनोबिस, तो ओ आर एस की खोज करने वाले डॉक्टर थे, इनका भी निधन हो गया है। अब अगला जो हमारा टॉपिक है खेल घटनाक्रम, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो भी करंट अफेयर है, चलिए एक एक करके हम लोग देखेंगे। तो पहला है, पहले की बात कर लें पॉइंट की, तो दिलीप ट्रॉफी के फाइनल में, दिलीप ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है, तो इसके फाइनल में जो है वेस्ट जोन ने साउथ जोन को दो सौ चौरानवे रन से हराया। दूसरा पॉइंट है कि भारत के सूर्य कुमार यादव टी ट्वेंटी में एक वर्ष में सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए। ये भारतीय बल्लेबाज जो है बन गए हैं कि भारत की तरफ से एक वर्ष में सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी रन अभी तक सूर्य कुमार यादव ने बनाए हैं। आगे हम लोग देख लेते हैं तो अगला जो करंट अफेयर है योनेक्स कनाडा ओपन, इसके बारे में चर्चा करते हैं। अच्छा, ये बैडमिंटन से रिलेटेड है, तो पुरुष एकल के विजेता देख लेते हैं। तो इसके विजेता हैं एलेक्स लैनियर और ये किस देश के हैं? फ्रांस के। उप विजेता कौन रहे? ताकुमा ओबायशी, ये जापान के थे। महिला एकल की बात करें तो इसकी विजेता कौन बनी? मिशेल ली, कनाडा की। और उप विजेता शुंग शुओ यून, ये ताइवान से थी, तो ये उप विजेता रही। अगली, अगला जो करंट अफेयर है उस पर बात करते हैं। स्मृति मंधाना एक दिवसीय क्रिकेट में सबसे तेज़ 3000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला बन चुकी हैं। अगला है लीजेंड क्रिकेट लीग 2022 में हुई, इसमें चार टीमों ने भाग लिया और कहाँ पे इसका वेन्यू क्या था? जयपुर। और इसमें विजेता कौन रहा? इंडियन, इंडिया कैपिटल्स और उप विजेता कौन रहा? भीलवाड़ा किंग्स। बात कर लें विश्व, विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2022 की बात करें तो इसका जो वेन्यू रहा बेलग्रेड सर्बिया रहा और इसमें जो शीर्ष देश रहा वो रहा अमेरिका, दूसरे स्थान पर रहा जापान, तीसरे पर रहा तुर्की। भारत को जो है चौबीसवां स्थान प्राप्त हुआ और भारत ने दो कांस्य पदक जीते।
आगे हम लोग बात करेंगे कि रोहित शर्मा 400 टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन चुके हैं। अगला पॉइंट है कि सिडनी ऑस्ट्रेलिया में आयोजित FIFA F I V A V A महिला बास्केटबॉल विश्व कप में अमेरिका ने चीन को हराकर जीत दर्ज की। तो अगला करंट अफेयर है, सऊदी अरब जो है वर्ष दो हज़ार उनतीस के एशियाई शीतकालीन खेलों की मेज़बानी करेगा। तो एशियाई शीतकालीन खेल जो दो हज़ार उनतीस में होंगे तो उनकी मेज़बानी कौन करेगा? सऊदी अरब। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि सैंतीसवें जो राष्ट्रीय खेलों का आयोजन होगा वो कहाँ होगा? 2023 में गोवा में होगा। अगला देखते हैं हम लोग कि जो पांचवा खेलो, पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है तो इसका आयोजन 2023 में मध्य प्रदेश के आठ शहरों में किया जाएगा। तो पांचवा खेलो इंडिया यूथ गेम्स कहाँ पे आयोजित होगा? मध्य प्रदेश में 2023 में, और इसका आयोजन आठ शहरों में किया जाएगा मध्य प्रदेश के। बात करें महिला एशिया कप 2022, तो इसका वेन्यू स्थान कहाँ पे था? बांग्लादेश में। इसका विजेता कौन रहा? भारत। और इसके, इस प्रतियोगिता का उप विजेता कौन रहा? श्रीलंका। आगे बात कर लें तो फीफा महिला विश्व कप जो फुटबॉल से रिलेटेड है, तो इसका जो आयोजन होना है ये ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड दोनों, दोनों के जो शहर होंगे दोनों स्थानों पर आयोजित होगा। तो इसका अभी शुभंकर, शुभंकर मतलब इसका रिलीज हुआ है तो इसलिए ये चर्चा में है। तो इसका शुभंकर क्या है? तजूनी, जो कि एक पेंगुइन है। तो इसका शुभंकर, शुभंकर के क्या नाम है? तजूनी। अगला देखते हैं कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो है 2022 में इसका आयोजन गुजरात में हुआ है। तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ पर हुआ? अभी हाल ही में गुजरात में। तो अब हम लोग देखते हैं जो अक्टूबर माह में इम्पोर्टेंट समिट हुई हैं, तो एक एक करके उनकी चर्चा करेंगे। तो पहली समिट देखते हैं गो ग्लोबल न्यूज़ फोरम। तो इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? नई दिल्ली में। इसकी थीम क्या थी ये भी आप देख लीजिएगा। इसकी थीम है truth and faith in crisis, तो ये इसकी थीम थी। तो अगली जो समिट है देखते हैं एससीओ आतंकवाद विरोधी बैठक अभी कहाँ पर हुई है? हाल ही में गुरुग्राम में। <clears throat> अगली देखते हैं कि पांचवी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन बैठक अभी हाल ही में कहाँ आयोजित हुई? नई दिल्ली में। चौदहवां विश्व स्पाइस कांग्रेस मतलब अभी कहाँ पे आयोजित हुआ? महाराष्ट्र में। बाईसवां विश्व ब्लॉकचेन शिखर सम्मेलन अभी कहाँ पर आयोजित हुआ? अटलांटिस द पाम दुबई में। बात करें कि इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव 2022 का आयोजन अभी हाल ही में कहाँ हुआ? गुजरात के राजकोट में। नब्बेवीं जो इंटरपोल की महासभा की जो बैठक हुई है वो अभी हाल ही में कहाँ पर हुई है? नई दिल्ली में। आगे हम लोग चर्चा करेंगे कि जो कॉप ट्वेंटी सेवन का आयोजन अभी हाल ही में मतलब कि कहाँ पे होना है, तो ये मिस्र में होगा नवंबर में। तो नवंबर के जो करंट अफेयर आएंगे तो उसमें मैं इसको डिटेल में समझाऊंगा। तो अगला देखते हैं कि ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट जो हुई थी वो अभी हाल ही में कहाँ पर आयोजित हुई, तो इसका आंसर है लखनऊ में।
तो महत्वपूर्ण समिट हम लोगों ने सारी देख ली। अब हम लोग देखेंगे महत्वपूर्ण इंडेक्सेस को। तो पहला इंडेक्स जो हमारा है वो है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022। तो इसको कौन रिलीज़ करता है? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बीपो भी बोलते हैं। तो इसमें जो पहला स्थान है वो स्विट्जरलैंड का है, दूसरा स्थान यूएसए, तीसरा स्थान स्वीडन। भारत की इसमें रैंक क्या है? 40। तो ये आपको याद कर लेनी चाहिए, याद कर लेनी चाहिए, ये आपके एग्जाम में आनी ही आनी है। दूसरा इंडेक्स है इंडिया टूरिज्म स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट 2022। इसको कौन जारी करता है? पर्यटन मंत्रालय द्वारा। तो इसमें पहले स्थान पे महाराष्ट्र और दूसरे स्थान पे तमिलनाडु। ये रिपोर्ट ये बतलाती है कि जो विदेशी पर्यटक जो होते हैं वो किस स्टेट में सबसे ज़्यादा आए। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे आए? महाराष्ट्र में, और सेकंड नंबर पर तमिलनाडु में। तीसरा इंडेक्स जो हमारा है वो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 जारी हुआ। तो इसको किसने जारी किया? कंसर्न वर्ल्ड वाइफ और wealth hunger wealth hunger help द्वारा। तो इसमें जो पहली रैंक है वो बेलारूस की है और दूसरी है बोस्निया और हर्जेगोविना, और भारत की रैंक इसमें दिखाई गई है 107। आगे हम लोग बात करें असमानता सूचकांक जो आया है अक्टूबर माह में, तो इसको कौन जारी करता है? ऑक्सफैम। तो इसमें पहली रैंक है नॉर्वे की, दूसरी जर्मनी की, तीसरे स्थान पर रहा ऑस्ट्रेलिया, और भारत की रैंक 123 है। तो जो भी इंडेक्स है इसमें जो भारत की रैंक है वो आपको याद रखनी महत्वपूर्ण है, और कौन जारी करता है और पहली रैंक किसकी रही, तो पहले दूसरे और तीसरे नंबर पे कौन आया, इंडिया की रैंक क्या है, किसने जारी की, तो बस यही तीन चार चीज़ें जो होती हैं महत्वपूर्ण, तो इनको ही आप याद रखिए जो भी मैंने नोट्स बनाए हैं। तो अगर आपको ये नोट्स चाहिए तो आप हमारे Telegram channel I S P C S academy को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ डाल दूँगा, जहाँ से आप मुफ्त में इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगली रिपोर्ट देखते हैं कि नमूना पंजीकरण प्रणाली सांख्यिकी रिपोर्ट, ये कौन जारी करता है? Registrar general of India. तो इसके द्वारा जो रिपोर्ट जारी करी गई, तो इसमें क्या है, अशोधित जन्म दर जो जिसको सी बी आर बोलते हैं वो कितनी रही? 19.5। कुल प्रजनन दर टोटल टोटल फर्टिलिटी रेट जो टी एफ आर बोलते हैं वो 2.0 रही। शिशु मृत्यु दर I am R कितनी रही? 28। तो ये जो चेंजिंग हुई है तो ये आप याद रखिए, ये आपके इकोनॉमिक करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछ लिए जाते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे कि बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी हुआ है, तो इसको किसने जारी किया? यूएनडीपी प्लस ऑक्सफोर्ड ने मिलकर जारी किया। तो इसमें जो पहली रैंक भारत की और दूसरी नाइजीरिया की, इसमें रिपोर्ट में मतलब ये है कि जो सबसे ज़्यादा गरीब हैं वो किस देश में रहते हैं, तो नंबर वन पे भारत है और नंबर दो पे नाइजीरिया। इसमें जो है संख्या के आधार पर गरीबी तय की गई है। दूसरा अगला क्वेश्चन देखते हैं कि प्लास्टिक अल्टरनेटिव रिपोर्ट 2022 जारी की है, किसने जारी की? नीति आयोग ने। ये प्लास्टिक के कचरे से संबंधित रिपोर्ट है। तो प्लास्टिक का कचरा सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? महाराष्ट्र में, दूसरे नंबर पर तमिलनाडु, तीसरे पर गुजरात, यूपी का स्थान इसमें है आठवां।
अगली जो रिपोर्ट है वो देख लेते हैं। अच्छा, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि शिक्षा 4.0 रिपोर्ट किसने जारी की, तो इसका आंसर हो जाएगा विश्व आर्थिक मंच। तो अगला देखते हैं कि वैश्विक वन क्षेत्र आउटलुक 2050 रिपोर्ट किसने जारी की? संयुक्त राष्ट्र खाद्य और कृषि संगठन के द्वारा ये जारी की गई। Global internet speed test index की बात करें तो ये किसने जारी किया है? ओकला के द्वारा जारी किया गया। तो इसमें क्या है कि मोबाइल इंटरनेट की जो स्पीड के मामले में पहले स्थान पर कौन है? नॉर्वे, और भारत की रैंक है 79। ब्रॉडबैंड इंटरनेट स्पीड के मामले में नंबर एक पर है चिली, भारत की रैंक है 118। बात कर लेते हैं जलवायु पारदर्शिता रिपोर्ट 2021 अभी हाल ही में जारी हुई है, किसने जारी करी है? क्लाइमेट ट्रांसपेरेंसी के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। अब हम लोग देख लेते हैं जो अक्टूबर माह की महत्वपूर्ण नियुक्तियां हैं तो उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें पहली जो नियुक्ति हुई है सुजाय लाल थाउसेन, तो इनको क्या बना दिया गया? सीआरपीएफ के ये नए महानिदेशक बन गए हैं। बात करें अजय भादु की तो उप, इनको उपचुनाव आयुक्त बना दिया गया है। कैप्टन इब्राहिम त्रो त्रोरे, तो ये जो है बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति बन चुके हैं। बात स्मृति मंधाना की करें तो ये जो है गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट्स की ब्रांड एम्बेसडर इनको बना दिया गया। रोजर बिन्नी बीसीसीआई के छत्तीसवें अध्यक्ष बना दिए गए हैं। अब्दुल लतीफ़ जो राशिद हैं इनको इराक के नए राष्ट्रपति बना दिया गया है। आगे बात करें कि अरमाने गिरिधर जो हैं ये नए रक्षा से भारत के नए रक्षा सचिव बन गए हैं। कौन? अरमाने गिरिधर। अपूर्वा श्रीवास्तव जो हैं ये स्लोवाक गणराज्य में भारत की नई राजदूत बन चुकी हैं। बात करें न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़, ये भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश बनेंगे, अभी बने नहीं हैं, अगले महीने में ये पद अपना ग्रहण करेंगे। बात करें कि, कि उल्फ क्रिस्टरसन जो हैं ये स्वीडन के नए प्रधानमंत्री बन चुके हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे जो है कांग्रेस के नए अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। ऋषि सुनाक जो है ब्रिटेन के सत्तानवे सत्तावनवे जो है प्रधानमंत्री बने हैं। और इनकी पार्टी का नाम क्या है ये भी आप याद कर लीजिए, शायद क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए। कंजर्वेटिव पार्टी जो है इनकी पार्टी का नाम है। अब हम लोग देखने वाले हैं प्रमुख पुरस्कार जो भी अक्टूबर माह में महत्वपूर्ण पुरस्कार बांटे गए हैं, तो एक एक करके चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहला पुरस्कार जो है वो लता मंगेशकर पुरस्कार 2021 ये किसको मिला है? कुमार सानू को। और ये पुरस्कार जो है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा दिया जाता है। बात करें अगले पुरस्कार की तो संयुक्त राष्ट्र एसडीजी एक्शन अवार्ड का चेंज मेकर पुरस्कार ये किसको मिला है? सृष्टि बख्शी को। अगला देखते हैं कि बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार 2022 किसको मिला है? डॉक्टर माधव हाड़ा को। अगला देखते हैं आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 किसको मिला है? आंध्र प्रदेश को। शस्त्र रामानुज पुरस्कार 2022 किनको मिला है? ये युनकिंग टैंग को मिला है। नानसेन पुरस्कार किसको मिला है? एंजल मर्केल को।
आगे देखते हैं हम लोग, तो अक्टूबर माह में नोबेल पुरस्कार भी वितरित किए गए हैं, तो एक एक करके हम लोग चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि भौतिकी में जो नोबेल मिला है किसको मिला है। एलन आस्पेक्ट को, जो कि फ्रांस से हैं। दूसरे तीन लोगों को मिला है। दूसरे कौन है? जॉन एफ क्लॉसर, ये यूएसए के रहने वाले हैं। एंटोन जिलिंगर, ये ऑस्ट्रिया के रहने वाले हैं। तो इन तीन लोगों को पुरस्कार मिला है। अच्छा, इनको मिला क्यों है? उलझे हुए फोटानों के प्रयोग के लिए बेल असमानताओं के उल्लंघन की स्थापना और अग्रणी क्वांटम सूचना विज्ञान पर इनको भौतिकी में नोबेल मिला है। अब हम लोग देखते हैं कि रसायन में नोबेल मिला है, वो वो भी तीन लोगों को मिला है। किसको किसको? पहले कैरोलिन आर वर्टोजी यूएसए के रहने वाले, मार्टन मेल मेल्डॉल जो है डेनमार्क के रहने वाले, के बैरी शार्पलेस ये यूएसए के निवासी हैं। तो तीन लोगों को मिला है रसायन में नोबेल। और इनको किस लिए मिला है? क्लिक केमिस्ट्री और बायो आर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए। बात करें कि मेडिसिन में जो नोबेल मिला है वो किसको मिला है? स्वांते पाबो, ये स्वीडन के रहने वाले हैं, इनको मिला है मेडिसिन में नोबेल। तो क्यों मिला है कि विलुप्त, इनको मिला है विलुप्त होमिनिन और मानव विकास के जीनोम से संबंधित खोजों के लिए। आगे हम लोग बात करेंगे साहित्य का नोबेल किसको मिला है? तो साहित्य का नोबेल जो मिला है एनी अर्नॉक्स को मिला है, ये फ्रांस की लेखिका है। और नोबेल शांति पुरस्कार किसको मिला है? ये मिला है एलेस बियालियात्स्की को, रूस के रहने वाले। और मेमोरियल को मिला है मॉस्को, मॉस्को में जो मेमोरियल स्थित है उसको मिला है। और किसको मिला है? सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, ये की जो यूक्रेन की जो वहाँ पे है संस्था सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, उसको मिला है। अगली बात करें कि wild life photographer of the year ये किसको चुना गया है? केराइन एनगेर को चुना गया है और ये यूएसए के रहने वाले हैं। अगली बात करते हैं कि राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2022 किसको मिला है? आईआईटी मद्रास को मिला है। AIPH world green city award 2022 किसको मिला है? हैदराबाद शहर को मिला है। और ये किसके द्वारा प्रदान किया गया है? आईयूसीएन के द्वारा। बात करें बुकर पुरस्कार 2022 की तो शेहान करुणा तिलका को मिला है, ये श्रीलंका के रहने वाले हैं। इनकी पुस्तक का क्या नाम है? The seven moons of Maali Almeida. तो इसके लिए इनको बुकर प्राइज़ मिला गया। बैलन डियोर की बात कर लें तो ये फुटबॉल से, फुटबॉल का जो है महत्वपूर्ण पुरस्कार है। तो ये इस बार का किसको मिला है? करीम बेंजेमा, जो कि रियल मैड्रिड इनके क्लब का नाम है, और एलेक्सिया पुटेलस जो है ये बार्सिलोना क्लब से खेलती हैं। तो पुरुष और महिला श्रेणी दोनों ही हमने देख ली। बात करें कि प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी अवार्ड 2021 में बेस्ट परफॉर्मेंस स्टेट की कैटेगरी में जो है पहला स्थान यूपी को मिला है, दूसरा स्थान जो है एमपी को और तीसरा स्थान तमिलनाडु को मिला है। अगला पुरस्कार है सखारोव पुरस्कार। तो ये किसको मिला है? यूक्रेन की जो जनता है उसको मिला है सखारोव पुरस्कार। बात करें ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट, ये जो है बीचेस को मिलता है, जो समुद्र के तट होते हैं उनको मिलता है ब्लू फ्लैग। तो ये अभी किस किस को मिला है कि मिनिकाय थुंडी और कदम और कदमत तट को मिला है, जो कि लक्षद्वीप के हैं। तो अब टोटल संख्या कितनी हो गई है? बारह टोटल संख्या हो गई। इंडिया के जो है बारह बीचेस जो है उनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल चुका है। तो और ये दिया किसके द्वारा जाता है? Flag foundation for environmental education के द्वारा। बात करें F I H hockey stars award 2022 किसको मिला है? तो पुरुष कैटेगरी में हरमनप्रीत सिंह और महिला कैटेगरी में फेलिस्ट को दिया गया है। तो अब हम लोग रक्षा संबंधी जो भी करंट अफेयर है एक एक करके देखेंगे, जो भी डिफेंस से रिलेटेड महत्वपूर्ण करंट अफेयर हैं अक्टूबर माह में जो भी हुए, चलिए चर्चा करते हैं। तो पहला करंट अफेयर है कि ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस ये कहाँ पे आयोजित हुआ है? ये हुआ है सेशल्स में। तो भारतीय नौसेना ने इसमें भाग लिया। ये बहुपक्षीय था, कई अन्य देशों की नौसेनाओं ने भी इसमें भाग लिया था। बात करें N R O L ninety one जो जासूसी उपग्रह का प्रक्षेपण किसके द्वारा किया गया? तो ये यू एस ए के द्वारा किया गया। अगला देखते हैं कि डी आर डी ओ और वी शॉर्ट, इसको इसमें क्या है कि वी शॉर, एस एच ओ का मतलब है शॉर्ट और इसका मतलब कि आर का मतलब है रेडियस और इसका जो इसका फुल फॉर्म हो जाएगा वी शॉर शॉर्ट्स। तो इसको बोलते हैं मतलब कि ये क्या है कि वेरी स्मॉल वो सॉरी वेरी शॉर्ट रेडियस जो है डिफेंस। इसमें क्या है कि ये एयर डिफेंस है, तो वेरी शॉर्ट जो है एयर डिफेंस सिस्टम इसको इसकी फुल फॉर्म है। तो ये मिसाइल परीक्षण का सफल परीक्षण किया है, कहाँ पे हुआ है? चांदी, उड़ीसा के चांदीपुर में डीआरडीओ के द्वारा। अगला देखते हैं कि भारतीय वायुसेना में एलसीएच प्रचंड हेलीकॉप्टर शामिल किए गए हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि आपको ऑप्शन दे देगा कि प्रचंड निम्न में से क्या हेलीकॉप्टर है, मिसाइल है या फिर प्रक्षेपास्त्र क्या है। तो जो है इसका आप आंसर लगा दीजिएगा, जो प्रचंड है ये किसका नाम है? हेलीकॉप्टर का, जो अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना में शामिल किए गए। बात करें Gabriel five anti ship missile, ये किसके द्वारा अभी सफल परीक्षण इसका किसके द्वारा किया गया? इजराइल के द्वारा। आगे हम लोग बात करेंगे कि जो इप्सामार समुद्री अभ्यास जो हुआ है वो कहाँ पे हुआ है? तो जो इप्सामार समुद्री अभ्यास हुआ है ये दक्षिण अफ्रीका में हुआ है और भारत की तरफ से जो आईएनएस तरकश जहाज़ है उसने इसमें हिस्सा लिया है। तो अगला देखते हैं कि स्पेस क्राफ्ट टग, स्पेस क्राफ्ट टग का सफल परीक्षण किसने किया है? ईरान के द्वारा। बारहवां डिफेंस एक्सपो 2022 कहाँ पे आयोजित होगा? गांधीनगर गुजरात में। इसकी थीम है पाथ टू प्राइड। अगला देखते हैं कि इसरो द्वारा सबसे भारी rocket L V L V M three M two launch किया गया है। तो जो अभी तक का कहने का मतलब ये है कि जो इसरो जो प्रक्षेपण मतलब कि जो अंतरिक्ष में जो सैटेलाइट भेजता है, तो अब तक की सबसे ज़्यादा मतलब कि जो वेट लेके गई है, जो यान सबसे ज़्यादा वेट लेके गया जो रॉकेट, तो उसका क्या नाम है? L V M three M two. तो ये जो है छत्तीस जो है सैटेलाइट लेके गया है टोटल। तो अभी तक का सबसे भारी पेलोड इसी रॉकेट के द्वारा ले जाया गया। तो और ये छत्तीस जो सैटेलाइट थी ये किस कंपनी की थी? तो यूके की कंपनी है वन वेब, तो उसकी ये सैटेलाइट लेके गया था। अगला देखते हैं कि टाइगर ट्रायम्फ अभ्यास ये कहाँ पे हुआ? विशाखापत्तनम में। तो ये भारत किसके साथ में करता है? यूएसए के साथ में। तो डिफेंस से रिलेटेड हमने क्वेश्चन देख लिए। अब हम लोग देखेंगे महत्वपूर्ण योजनाओं को, जो अक्टूबर माह में महत्वपूर्ण योजनाएं हुई हैं, एक एक करके चलिए देखते हैं। तो हमर बेटी हमर मान ये किस राज्य की योजना है? छत्तीसगढ़ की। Mahatma Gandhi rural industrial park योजना किस किस राज्य की है? छत्तीसगढ़ की। एमएसएमई प्रमोशन पॉलिसी 2022 कौन लेके आया? यूपी की, यूपी की सरकार लेके आई है एमएसएमई प्रमोशन पॉलिसी 2022। संपत्ति कर माफी योजना जो है समृद्धि नाम से चलाई गई है 2022-23 के लिए, तो ये दिल्ली सरकार लेके आई है। श्रेष्ठ जी परियोजना किसके द्वारा चलाई गई? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के द्वारा। आगे हम लोग बात करते हैं कि सारस परियोजना देख लेते हैं। ये जो है इजरायली दूतावास और खुशी नामक जो एक संस्था है भारत की, तो उन दोनों ने मिलकर सारस परियोजना चलाई है। ये किस लिए चलाई है? महिलाओं को मासिक धर्म स्वच्छता और जागरूकता के लिए। तो जो महिलाओं के लिए चलाई गई उनको जो मासिक धर्म और स्वच्छता जागरूकता के मतलब कि प्रभाव बताने के लिए। अगली है कि युवा 2.0 योजना किसके द्वारा चलाई गई? शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। वंदे मातरम पहल किसके द्वारा चलाई गई? महाराष्ट्र सरकार के द्वारा। और हर स्टार्ट स्टार्टअप पहल जो है ये किसके द्वारा चलाई गई है? राष्ट्रपति के द्वारा। इसको गुजरात में स्टार्ट किया गया है। तो ये किस लिए कि महिलाओं के नेतृत्व वाले स्टार्टअप को आगे बढ़ाने के लिए। आगे हम लोग देखते हैं, आगे बात करते हैं कि मिशन लाइफ की बात करें तो नीति आयोग, गुजरात सरकार और पर्यटन मंत्रालय के द्वारा चलाया गया है मिशन लाइफ। अगला देखते हैं कि उत्तर प्रदेश महिला सामर्थ्य योजना, तो ये जाहिर सी बात है कि इसमें यूपी का नाम लिखा है तो ये योजना भी यूपी की है। तो ये किससे रिलेटेड संबंधित है? ये दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। जो दुग्ध उत्पादन के लिए फैक्ट्रियाँ लगाई जानी है तो उनके लिए ये उनसे संबंधित है। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, तो कुछ वन लाइनर महत्वपूर्ण हैं, तो चलिए एक एक करके उनको भी देख लेते हैं। तो पहले बात करें कि रूस ने जो है चार यूक्रेनी क्षेत्रों डोनेट्स और लुहांस्क और जापोरिजिया और खेरसान को औपचारिक रूप से रूस में इसको जोड़ लिया है। अगला देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने देश की विवाहिता और अविवाहिता स्त्री महिलाओं को गर्भपात के अधिकार को मान्यता दे दी है। मान लीजिए जो भी महिलाएं हैं, चाहे वो विवाहित हो या अविवाहित हो, अगर उनको गर्भपात करवाना है तो 24 सप्ताह का अगर उनका गर्भपात है तो 24 सप्ताह तक के गर्भपात को वो समाप्त करवा सकती हैं, इससे ऊपर के नहीं। अगर 24 सप्ताह से अंदर है तो वो गर्भपात करवाने के लिए उनको अनुमति दे दी गई है। बात करें कि अभी हाल ही में सुकापाइका नदी चर्चा में रही थी, तो ये देख लेते हैं ये किस स्टेट में है, ओडिशा में, और ये महानदी की एक सहायक नदी है।
आगे बढ़ते हैं तो अगला हमारा जो वन लाइनर देखते हैं कि जो यूपी ने दलितों को उद्यमी बनने में मदद करने के लिए राज्य के हर जिले में परियोजना कार्यान्वयन इकाइयों को गठन करने का निर्णय लिया है। अगली देखते हैं कि केरल की पुल्लमपारा पंचायत जो है वो पूर्ण डिजिटल साक्षरता प्राप्त करने वाली देश की पहली ग्राम पंचायत बन गई है। तो केरल की जो पुल्लमपारा पंचायत है वो डिजिटल रूप से साक्षर देश की पहली ग्राम पंचायत बन गई है। अगला देखते हैं कि गुजरात के मेहसाणा जिले का जो मोडेरा गाँव है वो जो है भारत का पहला 24 घंटे सौर ऊर्जा संचालित गांव बन गया। तो 24 घंटे ये सौर ऊर्जा से ही संचालित होगा, इसमें और अन्य तरीके से बिजली का उत्पादन या बिजली का प्रयोग नहीं किया जाएगा। अगला है कि बुर्किना फासो में जो तख्ता पलट हुआ है उसके कारण जो है राष्ट्रपति वहाँ के जो थे lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba जो हैं उनको पद से हटा दिया गया है तख्ता पलट के कारण। अगला देखते हैं कि टाइटन ड्रैगन फ्लाई जो रोटर जो रोटर क्राफ्ट है इसको जो है नासा लॉन्च करेगा 2027 में। किस लिए कि जो शनि का ग्रह है टाइटन जो है उसके लिए जानकारी इकट्ठा करने के लिए। अगली बात करें कि गुजरात के भावनगर में दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल और ब्राउनफील्ड पोर्ट की आधारशिला रखी गई। तो गुजरात का जो भावनगर में दुनिया का पहला, ये इंपॉर्टेंट है कि क्योंकि अब दुनिया का पहला वर्ड आ गया है कि दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल और ब्राउनफील्ड पोर्ट की आधारशिला रखी गई है। आगे देखते हैं, हाँ, यूपी के सीएम ने जो लखनऊ के जो किंग जॉर्ज मेडिकल विश्वविद्यालय जिसको केजीएमयू भी बोलते हैं, उसमें क्या किया कि एशिया की पहली पैथोजेन रिडक्शन मशीन का लोकार्पण किया। तो ये कहाँ हुआ है? लखनऊ में। किसके द्वारा? यूपी के सीएम के द्वारा। वर्ष 2023 में फरवरी माह में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में किया जाएगा। तो अगले साल जो 2023 में फरवरी माह में जो हिंदी दिवस का आयोजन होगा वो कहाँ पे होगा? फिजी में। अगला देखते हैं कि एक जिला एक खेल योजना ये यूपी में लागू की जाएगी। जैसे कि अभी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोजेक्ट योजना यूपी के द्वारा चलाई जा रही है, तो अब उसी कड़ी की जो अगली योजना होगी वो एक, एक जिला एक खेल योजना होने वाली है। आगे बात करें कि जो राजस्थान का जो राजसमंद है जिला, वहाँ के नाथद्वारा में विश्व की सबसे ऊंची शिव प्रतिमा, तो ये किसकी प्रतिमा है? शिव प्रतिमा जिसको बोलते हैं विश्वास स्वरूपम, और इसको बोलेंगे स्टैचू ऑफ बिलीफ का लोकार्पण किया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण करंट अफेयर है आपके एग्जाम में, देखना कि ये एक दो बार इसको रिपीट जरूर किया जाएगा। तो स्टैचू ऑफ बिलीफ का लोकार्पण कहाँ किया गया? राजस्थान के राजसमंद में नाथद्वारा में। अगला क्वेश्चन है कि पाकिस्तान जो है एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से हटा दिया गया। तो अभी हाल ही में अक्टूबर माह में पाकिस्तान को जो है एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से हटा दिया गया। अच्छा, ये 2018 से शामिल था, 2018 के बाद में ये प्रॉपर तरीके से शामिल था, तो 2018 के बाद में पहली बार जो है पाकिस्तान को एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से बाहर किया गया है। अभी एक हाल ही में तूफान आया था जिसका नाम था इयान, ये कहाँ पे आया था? कैरेबियन सागर में।
ठीक है, तो इसने किन किन देशों को प्रभावित किया? त्रिनिदाद एवं टोबैगो यानी कि टीएनटी, वेनेजुएला, कोलंबिया और यूएसए जो है इनके उत्तरी तटों को प्रभावित किया। अगला देखते हैं कि चीन के बाद जो है भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक और दूसरा सबसे बड़ा जलीय कृषि देश है। तो जो भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मछली उत्पादक है और दूसरा सबसे बड़ा जलीय कृषि एक्वाकल्चर करने वाला जो भारत का है दूसरा सबसे बड़ा देश है, ये भी पॉइंट आप याद रखिए। आगे बात करते हैं कि हरियाणा सरकार ने घोषणा की है कि दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क जो है हरियाणा में स्थापित किया जाएगा। तो दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क जो है कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? हरियाणा में। तो अगला देखते हैं कि पंजाब के संगरूर जिले के लहरागागा में एशिया के एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। तो एशिया का सबसे बड़ा संपीड़ित बायोगैस संयंत्र कहाँ पे लगेगा? पंजाब के संगरूर जिले में। अगला देखते हैं कि भारत दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक बन गया। तो चीनी सबसे ज़्यादा कहाँ पे उत्पादित की जाती है? भारत में। और विदेशों को कौन सबसे ज़्यादा बेचता है? तो इसकी सेकंड रैंक पे आता है भारत। और पहले पे कौन आता है? ब्राज़ील। तो अगला देखते हैं कि भारत का पहला डबल डेकर एक्सप्रेस वे जो है कहाँ पे बनेगा? ये नोएडा यूपी में बनाया जाएगा, डबल डेकर एक्सप्रेस वे। अगला देखते हैं कि भारत सरकार ने शाकनाशी ग्लाइसोफेट, ग्लाइसोफेट क्या है कि एक शाकनाशी केमिकल है जो मतलब कि खेतों में घास हो जाती है उसको समाप्त करने के लिए ग्लाइफोसेट का प्रयोग किया जाता है, तो इसके उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। अगला देखते हैं कि चक्रवात सितरंग अभी हाल ही में आया था, कहाँ पे आया? बंगाल की खाड़ी में। तो और इसका नामकरण किसने किया? थाईलैंड के द्वारा इसका नामकरण किया गया है। क्या है चक्रवात का नाम? सितरंग। अगला देखते हैं कि मध्य प्रदेश हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई शुरू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया। तो मध्य प्रदेश में अब क्या हुआ कि जितनी भी मेडिकल की पढ़ाई है डॉक्टरी की, वो सारी की सारी अब हिंदी में उपलब्ध कराई जाएगी। अगला देखते हैं कि दुर्गावती टाइगर रिजर्व नामक एक नए बाघ अभ्यारण्य के निर्माण को मंजूरी मिली। तो ये जो नया दुर्गावती टाइगर रिजर्व है ये कहाँ पे बनेगा? एमपी में। आगे देखते हैं कि चीन ने हाल ही में सूर्य पर शोध करने के लिए अपने पहले अंतरिक्षयान आधारित टेलीस्कोप, जिसको कुआफू वन के नाम से रखा गया है, जिसका नाम इसको लॉन्च किया गया। तो ये क्या करेगा? सूर्य पर शोध करने के लिए टेलीस्कोप इसको लॉन्च किया गया है। आगे देखते हैं कि मावम लुह गुफा जो कि मेघालय में स्थित है, इसको क्या हुआ है कि यूनेस्को द्वारा अंतर्राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक विज्ञान संघ के तहत सूचीबद्ध पहले सौ भूवैज्ञानिक विरासत स्थलों में इसने जगह बनाई है। तो हमारे जो अक्टूबर माह के जो भी करंट अफेयर महत्वपूर्ण थे तो एक एक करके मैंने आपको सारे के सारे पढ़ा दिए। तो उम्मीद है कि आपके जो भी महत्वपूर्ण आने वाले एग्जाम है तो इनसे ही घुमा फिरा के आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो दो से तीन बार आप इस वीडियो को देखिएगा जिससे कि आपको ये याद हो जाएंगे। और अगर आप इसको, आप अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारे IAS PCS academy के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, तो जहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ आपको फ्री में प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।